नमस्ते। आज मैं आपसे सात ऐसे मुद्दों पर चर्चा करूंगा जिन्हें अगर हमने समझ लिया तो मानकर चलिए कि हमने मोटे तौर पर पूरे नीत्शे को समझ लिया। नीत्शे अपनी किताबों में ऐसी बातें लिख कर गए हैं, ऐसी बातें बोल कर गए हैं कि जो कि बेहद यूनिक हैं। नीत्शे ने अपनी किताबों में जो बातें लिखी हैं उन्हीं में से कुछ बातों को आधार बनाकर उन्हीं को डेवलप करके महान लेखकों ने अपनी किताबें लिखी, जैसे जेम्स जॉयस ने लिखी, फ्रांस काफ्का ने लिखी, मार्सेल प्रूस्त ने अपना विशाल काय उपन्यास लिखा। अल्बेयर कामू पर नीत्शे की गहरी छाप है और सार्त्र ने नीत्शे की मदद से ही अपनी फिलॉसफी को एक्सटेंड किया था। इन सब लेखकों ने जब अपने आप को खोजने की शुरुआत की, सेल्फ डिस्कवरी की शुरुआत की, तो नीत्शे नाम के विशाल आईने के सामने खड़े हो गए। उस आईने ने सबको अपना असली चेहरा दिखा दिया। नीत्शे नाम का यह आईना अभी धुंधला नहीं पड़ा है। हम चाहें तो हम भी इसके सामने खड़े होकर अपने असली सेल्फ को पहचान सकते हैं। ज़रूरत है तो बस ध्यान से देखने की और नीत्शे की बातों को गहराई से समझने की। मैंने नीत्शे की इन सात बातों को आज के ज़माने के हिसाब से कहने की कोशिश की है ताकि उनके कॉन्सेप्ट्स को आप ज़्यादा आसानी से समझ सकें। भेड़ चाल से बचिए। हम माने या ना माने, लेकिन कड़वी सच्चाई तो ये है कि इस धरती पर रहते तो हम इंसानों की तरह हैं, लेकिन बर्ताव भेड़ों की जैसा करते हैं। बरसों पहले सारे लोग बीए करते थे, आर्ट्स पढ़ते थे, फिर साइंस पढ़ने वालों की लाइन लग गई, फिर जिसे देखो वो इंजीनियर बनने के लिए दौड़ रहा था, डॉक्टर बनने के लिए दौड़ शुरू हो गई। IIT, IIM, NEET, UPSC, IT, coding, जत्थे के जत्थे लगे हुए हैं। जैसे ही किसी क्षेत्र में कुछ लोग कामयाबी पाकर एक मिसाल कायम करते हैं, नौजवानों की पूरी भीड़ को उसी तरफ दौड़ा दिया जाता है कि जाओ उस फील्ड में, उस फील्ड में डिग्री पाकर आओ। लोगों के ऊपर इतना प्रेशर रहता है कि बैठ के सोचने का टाइम ही नहीं मिलता कि जिस तरफ मुझे दौड़ाया जा रहा है, क्या सच में मैं वही करना चाहता हूँ, मैं कैसा हूँ, मेरे लिए कौन सी चीज़ें ठीक होंगी। जब तक ये बातें समझ में आती हैं तब तक देर हो चुकी होती है। तब तक आदमी एक ऐसी जगह पहुंच जाता है जिसे पॉइंट ऑफ नो रिटर्न कहते हैं। कि वो ऐसी जगह होती है कि आदमी खुद से कहता है कि अब ओखली में सिर दे दिया है तो झेलो मूसल। और ऐसे एक दो लोग नहीं होते, बल्कि ऐसे करोड़ों लोग होते हैं।
नीत्शे ने इसी को कहा है हर्ड मेंटालिटी, भेड़ चाल। यानी बिना सोचे समझे सारे लोग एक ही दिशा में दौड़े जा रहे हैं, एक जैसा पढ़ रहे, एक जैसा फैशन कर रहे या एक जैसा खाना खा रहे, ये सब भेड़ चाल है। एक समय ऐसा आता है समाज में जब बगावत की भेड़ चाल शुरू हो जाती है। कुछ लोगों ने अपने समाज से बगावत कर दी तो बाकी लोग भी बिना उस बगावत की सोशोलॉजी समझे बागी बन जाएंगे और बगावत की भेड़ चाल में शामिल हो जाएंगे। दोनों तरह की भेड़ चाल बुरी है। एक पुरानी कहावत है ना कि अगर सब लोग एक जैसा सोच रहे हैं तो इसका अर्थ है कि असल में कोई नहीं सोच रहा। जीवन में कामयाबी पानी है तो भीड़ से अलग चलना होगा। कुछ नेता टाइप के लोग होते हैं, वो सोचते हैं कि कामयाबी का अर्थ है भीड़ के आगे आगे चलना। उन्हें लगता है कि चूंकि वो सबसे आगे चल रहे हैं तो वो भीड़ को कहीं ले जा रहे हैं, भीड़ उन्हें नहीं ले जा रही। पर ऐसा होता नहीं है। जो भीड़ के आगे चल रहा होता है वो भेड़ चाल को लीड कर रहा होता है, वो भी दरअसल एक भेड़ ही होता है। फ़र्क बस इतना है कि वो एक साधारण भेड़ होने की बजाय भेड़ों का प्रधान है, पर अंततः है तो भेड़ ही। तो भेड़ बनने से भी बचना चाहिए और भेड़ों का प्रधान बनने से भी बचना चाहिए। अगर आप जानना चाहते हैं कि आप क्या हैं, आप सेल्फ डिस्कवरी करना चाहते हैं, तो जीवन में कम से कम एक बार आपको भीड़ के खिलाफ खड़ा होना होगा। असली लीडर वो होता है जो भीड़ के सामने खड़ा होता है, लेकिन भीड़ की तरफ मुंह करके। वो भीड़ को फेस करता है, भीड़ भी उसे फेस करती है, और तब व्यक्तित्व का संघर्ष शुरू होता है। तब आपको अपनी असली कीमत, असली हैसियत, असली कैपेसिटी का पता चलता है। आप किसी भी क्षेत्र में काम करते हो, अगर आप भेड़ चाल का हिस्सा हैं तो आपकी क्रिएटिविटी कम हो जाएगी, आपकी कल्पनाशीलता कम हो जाएगी। आपको कैसे पता चलेगा कि आप भेड़ चाल में लगे हुए हैं? देखिए, अगर आप ज़्यादातर मौक़ों पर ये डायलॉग बोलते हैं या सोचते हैं कि अरे चलता है यार, सभी तो यही करते हैं, तो इसका मतलब है कि आप सभी के हिसाब से चलते हैं। और जब आप ये बोलना शुरू करते हैं कि भले ये सबके लिए ओके है लेकिन मेरे लिए ओके नहीं है, मुझे इससे बेटर चाहिए, तब दरअसल आप भेड़ चाल से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। यही आपकी इंडिविजुअलिटी ठीक यहीं से बनना शुरू हो जाती है। देखिए, नीत्शे की दुनिया का सबसे इम्पॉर्टेंट वर्ड है इंडिविजुअलिटी, यानी आपका निजी व्यक्तित्व, आपकी ज़ाती शख्सियत।
कुदरत ने सबको अलग बनाया है, अलग चेहरा, अलग रंग रूप, अलग कद काठी। तो इस अलगाव को सेलिब्रेट करना चाहिए। हर एक के भीतर ये जो अलग एलिमेंट है उसको रेस्पेक्ट देनी चाहिए। भेड़ चाल से बचना है तो अपनी इंडिविजुअलिटी को बनाए रखिए और दूसरे की इंडिविजुअलिटी को रिस्पेक्ट दीजिए। मोरल कोड्स को चैलेंज करते रहिए। नीत्शे ये बात बार बार कहते थे कि मोरल कोड्स को तोड़े बिना हमारे व्यक्तित्व का विकास नहीं होता। इसके बिना हमें सही मायनों में आज़ादी नहीं मिल सकती। देखिए, लाइफ में रूल्स अलग हैं, डिसिप्लिन अलग बात है। रूल्स और डिसिप्लिन का होना ज़रूरी है, लेकिन मोरल कोड्स बनाकर कोई आपको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए। मोरल कोड्स बनाकर समाज हमें एक नैतिक गुलामी में बांध देता है। तुम लड़की हो तो तुम्हें ऐसे ही बिहेव करना होगा, तुम लड़कों जैसे कपड़े नहीं पहन सकती, तुम्हें एक ख़ास तरीके से चलना होगा। या तुम लड़के हो तो सबके सामने रो नहीं सकते, तुम्हें हमेशा मजबूत दिखते रहने का नाटक करना होगा, मतलब वगैरह वगैरह। इस तरह के मोरल कोड्स। जैसे ही आप इन मोरल कोड्स को तोड़ते हैं, समाज आपको परेशान करने लगता है, ताने मारने लगता है, आपका काम धंधा ख़राब करने लगता है, अपमानित करने लगता है, ये भी वगैरह वगैरह। इसीलिए लोग मोरल कोड्स को तोड़ने का जोखिम कम ही उठाते हैं। लेकिन जब आप बागी बन जाएंगे और दूसरों के द्वारा लादे गए बेमतलब के मोरल कोड्स तोड़ने लगेंगे और चीज़ों को इंडिविजुअल निगाह से देखना शुरू करेंगे, तो आपको एक आज़ादी का अनुभव होगा। नीत्शे एक बात बहुत साफ कहते थे, सुनिए। बौनी सोच वाले लोगों का एक झुंड जब किसी प्रतिभाशाली व्यक्ति को प्रगति से रोकना चाहता है तो उसके पैरों में मोरल कोड्स की जंजीर बांध देता है, नैतिकता के शिकंजे में जकड़ देता है। ये जंजीर आपको अकेला कर सकती है। अकेले पड़ने से मत डरिए। अगर आप खुद को खोजना चाहते हैं तो अकेले होने से मत डरिए और अकेले पड़ जाने से भी मत डरिए। दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। आप अपनी चॉइस से अकेले हो सकते हैं, लेकिन जब आप अकेले पड़ जाते हैं तो इसका अर्थ ये होता है कि दूसरों ने आपको अकेला छोड़ दिया है।
बिना अकेले हुए, बिना अकेले पड़े आप खुद को नहीं जान सकते। दोनों स्थितियां बहुत कारगर, बहुत मददगार होती हैं। आपने देखा होगा कि पुराने ज़माने से लेकर अब तक जो भी सेल्फ डिस्कवरी के रास्ते पर आगे बढ़ता था वो जंगल में अकेले रहने लगता था। सबसे दूर होने पर ही खुद तक पहुंचने का रास्ता मिलने लगता है। नीत्शे ने अपनी एक किताब में लिखा है कि अगर आप जीवन में कुछ बनना चाहते हैं तो आपको शॉर्टकट से, आसान रास्तों से बचना होगा, कठिन रास्तों का चुनाव करना होगा। अंडरलाइन, कठिन रास्तों का चुनाव करना होगा। बिना कठिन रास्ते पर चले आप महत्वपूर्ण नहीं बन सकते, भले आप किसी भी क्षेत्र में क्यों न काम करते हों। जब आप कठिन रास्तों पर चलते हैं तो कठिन फैसले लेते हैं, तो लोग आपका साथ छोड़ने लगते हैं, आप तब अकेले पड़ने लगते हैं। लेकिन इसके बावजूद आपको लगातार अपने रास्ते पर चलना होता है और चलते चलते एक दिन आप उस जगह पहुंच जाते हैं जहां पहले कोई नहीं पहुंचा था। अगर आप बाकी सबके साथ चलेंगे तो संभव है कि दूसरे लोग आपके कठिन फैसलों से सहमत ना हों, तो दूसरों की बातें, दूसरों की टिप्पणियां, दूसरों की अपेक्षाएं आपको डिस्टर्ब करती रहेंगी। इसलिए आपको खुद भी एक अकेलापन चुनना पड़ता है और चुनना चाहिए। समाज में रहते हुए भी एक ख़ास किस्म का अकेलापन, लोगों के बीच रहते हुए भी एक अकेलापन, यानी लोगों के बीच रहते हुए भी हम मानसिक तौर पर इतने अकेले हो जाएं कि दूसरों की नकारात्मक बातें, दूसरों की निराशाजनक टिप्पणियां हम तक पहुंच ही ना पाएं। नीत्शे मनुष्य के भीतरी विकास पर बहुत जोर देते थे, स्पिरिचुअल ग्रोथ पर। हम इस ग्रोथ को कैसे पहचानेंगे, इसे जानने के लिए नीत्शे ने एक बहुत आसान, बहुत सुलभ फार्मूला दे दिया था। अपनी किताब में उन्होंने कहा है कि अगर आप अपने जीवन की नई नई मुसीबतों का सामना करने के लिए तैयार खड़े रहते हैं तो इसका अर्थ है कि आप लगातार स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं, आपका आध्यात्मिक विकास हो रहा है। लेकिन अगर आप अपने जीवन की मुसीबतों से, हालात से, सच्चाई से मुंह चुरा रहे हैं तो समझिए कि आपकी इनर ग्रोथ रुकी हुई है। नीत्शे के लिए स्पिरिचुअल ग्रोथ क्या है, एक लाइन में इसे समझना है तो नीत्शे ने यूं कहा है, becoming who you really are, यानी आप अंदर से जो हैं वो बन जाइए, यानी अपने सच्चे स्वरूप को प्राप्त कर लीजिए। यही उनके जीवन का मकसद भी था। नीत्शे न तो सामाजिक नियमों का पालन करते थे, न ही नैतिकता के नियमों में विश्वास करते थे, ना ही किसी तरह के बाहरी बंधन को स्वीकार करते थे। बस एक ही बात बार-बार कहते थे कि अगर आपको जीवन में खुश रहना है, संतुष्ट रहना है, तो आपको अपना इंडिविजुअल ट्रुथ यानी अपना वैयक्तिक सत्य खोज निकालना होगा। साधारण शब्दों में इस बात को यूं कहेंगे कि आपको सेल्फ डिस्कवरी करनी ही पड़ेगी, खुद को जानना होगा। खुद को जानिए। नीत्शे कहते थे खुद को जानने का कोई तरीका नहीं छोड़ना चाहिए। हम सभी को पता है कि नीत्शे कोई धार्मिक या मजहबी इंसान नहीं थे, धर्म के साथ उनका पंगा चलता था। वो कहते थे गॉड बीमार और डरे हुए लोगों का गॉड है, इसलिए अगर आप जीवन में शक्तिशाली बनना चाहते हैं तो धर्म की तरफ मत जाइए, वो आपको और कमज़ोर बना देगा। लेकिन ऐसा कैसे संभव है? हजारों साल से मनुष्य ये जानना चाहता है कि वो क्या है, मैं कौन हूँ, और इस सवाल का जवाब जानने के लिए इंसान हर बार धर्म की शरण में जाता है। और देखिए नीत्शे इसके एकदम उलट कहते हैं, धर्म की शरण में मत जाओ, धार्मिक प्रतीकों की शरण में, पूजा पाठ की शरण में मत जाइए, लेकिन अपने आप को जानने के लिए, अपने भीतर की मानवीय आस्था को बल देने के लिए फिलॉसफी की शरण में जाइए, पोएट्री की शरण में जाइए, म्यूज़िक, आर्ट्स, लिटरेचर, थिएटर, इन सब की शरण में जाइए। इनमें जाकर के भी हम अपने आप को पहचान सकते हैं। पोएट्री से इतना प्यार कीजिए जितना आप अपने आप से करते हैं, तो देखिएगा पोएट्री आपको आपके होने के नए-नए मायने समझा देगी। Superman बनिए। नीत्शे का एक बहुत विचित्र और बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है Superman या ओवरमैन या महामानव। एक ऐसा कॉन्सेप्ट जिसके बहुत सारे मतलब निकलते हैं। Superman, इस पर मैं एक अलग से वीडियो लेक्चर करूंगा क्योंकि इसे बहुत डिटेल में समझना होगा, क्योंकि इसमें गलत समझे जाने की बहुत गुंजाइशें हैं। आज तो मैं चूँकि सेल्फ डिस्कवरी पर बात कर रहा हूँ इसलिए Superman पर ज़्यादा डिटेल नहीं, लेकिन फिर भी इतना कहूँगा कि Superman यानी आम इंसानों से बड़ा, जिसने अपनी अंदरूनी शक्तियों का विकास कर लिया वो Superman बन गया या ओवरमैन बन गया।
हम कौन हैं, इसकी सारी परिभाषा, सारे तरीके दूसरे लोग डिफाइन करते हैं। अगर हम पोइट्री पढ़ेंगे, साहित्य पढ़ेंगे, म्यूज़िक पढ़ेंगे तो हमको पता चलने लगता है कि हम कौन हैं, हमारे होने के क्या मायने हैं। पोइट्री, म्यूज़िक, ये सब बाहरी चीज़ें हैं, यानी अपने होने के मायने जानने के लिए हम बाहरी मदद लेते हैं। धर्म भी बाहरी चीज़ है। कुछ लोग धर्म से भी अपने होने के मायने जानते थे, तो सारी बाह-, सारी की सारी जो मदद है वो बाहरी मदद है। खेल के नियम हैं वो बाहर से बन रहे हैं और इंसान दूसरों के बनाए नियमों में खेल रहा है। ये नीत्शे का Superman यहीं पर रोल में आता है। वो कहते हैं वो Superman है जो सारे के सारे नियम बदल के रख देगा। उसका स्पिरिचुअल ग्रोथ इतना अधिक हो चुका होगा कि वो सारी बाधाओं को पार कर चुका होगा, यानी वो भेड़ चाल नहीं करेगा, बल्कि भीड़ के आमने सामने खड़ा हो जाएगा और भीड़ से अपनी बात मनवा लेगा। वो सारे मोरल कोड्स को चैलेंज कर देगा, उन्हें ध्वस्त कर देगा और अपने नए मोरल कोड्स बना देगा और बाकी लोग उसकी बात मानने लगेंगे। वो अकेला होने से बिल्कुल नहीं डरेगा, बल्कि लंबा समय अकेला बिताने के बाद जब वो वापस लोगों के बीच आएगा तो महामानव जैसा दिखने लगेगा। वो बाहरी चीज़ों की मदद से, जैसे पोइट्री, लिटरेचर, म्यूज़िक या फिलॉसफी, इन सब की मदद से अपनी भीतरी क्षमताओं का विकास करेगा और फिर अपने नए नियम बनाएगा, अपने नए डेफिनेशंस बनाएगा। बाकी लोग जिस चीज़ को बरसों से अच्छा मानते आए हैं, नीत्शे का Superman बोलेगा ये अच्छा नहीं है, और लोग उसकी बात मानकर उस चीज़ को अच्छा मानना छोड़ देंगे। वो अपने लाइफ की मीनिंग जानने के लिए नई मीनिंग्स इन्वेंट करेगा, नए अर्थ बनाएगा। वो दूसरों की परिभाषाएं नहीं मानेगा, अपनी परिभाषा खुद बनाएगा और बाकी सब लोग उसकी परिभाषा को मानने लग जाएंगे। खुद को जानने के लिए Superman बनना होगा। हालांकि नीत्शे कहते हैं कि ये सबसे मुश्किल तरीका है। इतिहास में नीत्शे कहते हैं कि इतिहास में बहुत कम लोग Superman हुए। उन्होंने कहा था बुद्ध Superman हुए। अब बुद्ध का पूरा जीवन देखिए, सबसे पहले तो बुद्ध भेड़ चाल से दूर हो गए, फिर अकेले हो गए, फिर तपस्या करने गए तो और अकेले पड़ गए, फिर उनकी ग्रोथ हुई और फिर वो वापस लोगों के बीच में लौट कर आए तो उन्होंने मोरल कोड्स तोड़ दिए और बाकी लोगों ने उनकी बातों को मानना शुरू कर दिया, उनके कोड्स को मानना शुरू कर दिया। Superman की एक निशानी यह है कि एक समय के बाद ज़्यादातर लोग उसकी बात मानने लगते हैं। नीत्शे ने कहा था कि बुद्ध के अलावा रोमन सम्राट जूलियस सीजर Superman था, सम्राट नेपोलियन Superman था, कवि नाटककार गेटे को वो Superman मानते थे।
जिन लोगों ने अपने क्षेत्र में पुराने नियमों को खारिज करके नए नियम बना दिए और लोगों ने उन्हें फॉलो किया, ऐसे कुछ लोगों को नीत्शे ने Superman का दर्जा दिया है। इस पर विस्तार से बाद में चर्चा करेंगे। आज बस इतना सोचिए कि अगर आप सेल्फ डिस्कवरी करना चाहते हैं, अगर आप खुद को जानना चाहते हैं, तो क्या आपके भीतर Superman बनने का मादा है? हाँ, ये बात तो सच है कि हर कोई Superman नहीं बन सकता। सबके भीतर इतनी क्षमता, इतना मादा कैसे हो सकता है? इसीलिए नीत्शे के पास एक और हैरत अंगेज़ कॉन्सेप्ट था जिसे वो कहते थे Amor Fati. आमोर मतलब प्यार, फाटी मतलब फेट, प्रारब्ध, किस्मत, नसीब। तो Amor Fati का अर्थ हुआ अपने प्रारब्ध से प्रेम करो, अपने नसीब से प्यार करो। जिंदगी ने तुम्हें जो कुछ दिया है, अच्छा बुरा जैसा भी, उसे प्यार करो, उसे स्वीकार करो और उसे सर्वश्रेष्ठ में बदल के दिखा दो। ये बहुत बड़ी चुनौती होती है, बिल्कुल आसान नहीं है। यूरोप के बहुत पुराने कवि थे होमर, कवि यानी लिखने पढ़ने का काम, लेकिन आंखों में रोशनी नहीं थी, मन की आंखों से देखते थे। लेकिन फिर भी अपने प्रारब्ध से, अपने फेट से उन्होंने प्यार किया और इतनी बड़ी रचनाएं दी। हमारे यहाँ कवि सूरदास इसके बहुत बड़े उदाहरण हैं। कवि जॉन मिल्टन भी सूरदास की तरह ही थे। यूरोप के बहुत बड़े संगीतकार हुए बेथोवन, संगीतकार हुए, लेकिन नियति का खेल देखिए, कानों ने उनका साथ नहीं दिया, बहरे थे। फिर भी दुनिया के सबसे बड़े संगीतकारों में से एक, इतना बड़ा संगीत रचा। बीसवीं सदी के मेरे प्रिय लेखक हैं होर्हे लुइस बोर्हेस। पैंतीस की उम्र के बाद उनकी आंखों की रोशनी चली गई, लेकिन अगले साठ साल तक वो लिखते रहे। मेरे प्रिय गायक हैं कुमार गंधर्व। उनका एक फेफड़ा खराब हो गया था, सिर्फ एक फेफड़े से गाते थे और क्या आलाप लेते थे, कमाल के गायक, जादूगर थे। एक तरह से देखा जाए तो ये सब के सब लोग जो हैं वो Amor Fati के उदाहरण हैं। इन सब की प्रॉब्लम्स तो फिजिकल प्रॉब्लम्स थी। Amor Fati उन पे भी लागू होता है जिनकी लाइफ में, जिनके पास्ट में स्पिरिचुअल, एथिकल या फिर मॉरल प्रॉब्लम्स आई हों। किसी भी तरह की शॉर्ट कमिंग को ओवरकम करना Amor Fati. नीत्शे के Amor Fati के कॉन्सेप्ट को अगर अच्छी तरह समझना हो तो साहिर लुधियानवी के इस गीत को बहुत ध्यान से सुनिए, एक एक लाइन सुनिए और उस पर सोचिए। साहिर ने कितने कलात्मक अंदाज से नीत्शे की फिलॉसफी को अपनी कविता में पिरो दिया है।
मैं ज़िंदगी का साथ निभाता चला गया, हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला गया। बर्बादियों का सोग मनाना फिजूल था, बर्बादियों का जश्न मनाता चला गया, मैं ज़िंदगी का साथ निभाता चला गया। जो मिल गया उसी को मुक़द्दर समझ लिया, जो मिल गया उसी को मुक़द्दर समझ लिया, जो खो गया मैं उसको भुलाता चला गया, मैं ज़िंदगी का साथ निभाता चला गया। ज़िंदगी का साथ निभाना यानी Amor Fati. बर्बादियों की शिकायत न करना, बर्बादियों का भी जश्न मनाना यानी Amor Fati. जो मिल गया उसी को मुक़द्दर समझ लेना और उससे मोहब्बत कर लेना यानी Amor Fati. नीत्शे कहते थे, Amor Fati यानी मैं अपनी नियति से प्रेम करूंगा। जीवन में जो कुछ अच्छा है, जो कुछ सुंदर है, उसे बार बार देखूंगा। मैं खुद अपनी चीज़ों को सुंदर बनाऊंगा। जो बुरा है उसको भी स्वीकार करूंगा, उसकी शिकायत करता नहीं बैठूंगा, बल्कि उसे अपनी तरह से इस्तेमाल करूंगा। जिसने Amor Fati को समझ लिया उसे ज़िंदगी से कोई शिकायत नहीं हो सकती। जिसने Amor Fati को अपने जीवन में उतार लिया वो किसी से नफरत नहीं कर पाएगा, सबसे मोहब्बत करेगा और लगातार अपनी प्रगति का रास्ता बनाता रहेगा। ये नीत्शे के सबसे अजीब लेकिन सबसे सुंदर विचारों में से एक है। तकलीफ़ों से घिरी हुई, विसंगतियों से घिरी हुई, अक्षमताओं से घिरी हुई हमारी ज़िंदगी को ये बात सांत्वना के छींटे मारती है। जब दिल डूबने लगे तो ये बात दिलासा देने लगती है। Amor Fati यानी ज़िंदगी ने जो कुछ दिया है, अच्छा या बुरा, उससे मोहब्बत करो। इस तरह खुद ज़िंदगी से मोहब्बत करो। इसी मोहब्बत के साथ मिलते हैं अगली बार। नमस्ते।